सुप्रभात बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं वसंत भाग तीन का पाठ दस, काम चोर। इस पाठ का सारांश आज आपके सामने प्रस्तुत है बच्चों। आइए बढ़ते हैं पाठ की ओर। कामचोर कहानी इस्मत चुगताई द्वारा लिखी गई एक श्रेष्ठ कहानी है। इस कहानी में कामचोरी के वास्तविक रूप को लोगों के सामने प्रस्तुत किया है। कामचोर किस प्रकार किसी काम को करते हैं और उसका क्या परिणाम निकलता है, यह इस कहानी में हास्य के रूप में वर्णित किया गया है। तो आइए बढ़ते हैं कहानी की ओर। काफ़ी लंबे विवाद के बाद यह निर्णय लिया गया कि सभी नौकरों को निकाल दिया जाए, क्योंकि घर में रहने वाले ये मोटे मोटे कामचोर किस काम के हैं? ये कोई भी कार्य स्वयं नहीं करते। इतने में आवाज़ आती है कामचोर कहीं के, तुम लोग कुछ नहीं करते, इतने सारे हो, सारा दिन उदम मचाने में व्यतीत कर देते हो, उदम मचाने के सिवा कुछ नहीं करते हो। इन वाक्यों को सुनकर बच्चों का मन कुछ करने के लिए व्याकुल हो उठा। उन्होंने स्वयं कार्य करने का निश्चय कर लिया। कार्य की शुरुआत पानी पीने से हुई। पानी की मटकी के पास अत्यधिक घमासान हुआ। मटके और सुराहियां इधर उधर जा गिरी। यह दृश्य देखकर अम्मा ने सोचा, यह भला काम करेंगे? बच्चों के बार बार आग्रह करने पर अम्मा ने उन्हें बहुत से काम बता दिए। बहुत से काम हैं जो तुम कर सकते हो। मिसाल के लिए, यह दरी कितनी मैली हो रही है, आँगन में कितना कूड़ा पड़ा है, पेड़ों में पानी देना है। बच्चे काम में जुट गए। वे दरी को झाड़ने और उसे लकड़ी से पीटने लगे। परिणाम यह हुआ कि सारे घर में धूल मिट्टी भर गई। किसी ने बताया पानी छिड़क कर झाड़ू लगाई जाती है। तब उन्होंने दरी पर पानी डाला। मिट्टी दूर होना तो दूर, वहाँ कीचड़ ही कीचड़ हो गया। इस काम के बाद सबको घर से बाहर निकाल दिया गया।
इसके बाद बच्चों ने सोचा कि चलो पेड़ों को पानी देते हैं। सभी बच्चे घर की बाल्टियाँ, लोटे, गिलास, पतीले, तसले आदि लेकर नल की ओर भागे। नल पर भी एक दूसरे से घमासान शुरू हो गया। क्या हिम्मत की किसी के बर्तन में एक बूंद पानी आ जाए। अब बर्तनों पर बर्तनों को मार होने लगी। धक्का मुक्की और कुहनियाँ पर एक दूसरे पर बरसने लगी। अब बच्चों को यहाँ से भी भगाया गया। इस धक्का मुक्की में कुछ बच्चे कीचड़ में भी गिर गए। पास के बंगले से नौकर बुलाए गए और चार आना प्रति बच्चे को नहलाने में लगे। बच्चों ने सोचा उनसे इस तरह का कोई काम नहीं हो सकता। सहसा उन्हें विचार आया कि मुर्गियाँ हाँक दी जाए और चारों ओर दड़बे दड़बे की आवाज़ें आने लगी। मुर्गियाँ भी बहुत, क्यों ना मुर्गियाँ ही बंद कर दें। बस मुर्गियाँ बहुत तेज़ थीं, वे किसी के हाथ नहीं आ रही थीं। बच्चे परेशान हो चुके थे। देखते ही देखते एक मुर्गी दीदी के कामदानी दुपट्टे तथा ताजे धुले सिर पर खीर गिराती हुई आगे निकल गई। एक मुर्गा इस तरह दौड़ा कि सारा कीचड़ मौसी के मुँह पर पड़ा, जो उस समय हाथ मुँह धो रही थी। मुर्गियाँ बिना किसी रोक टोक के इधर उधर भाग रही थी। मुर्गियों में असफलता मिलने के बाद बच्चों ने सोचा, चलो भेड़ों को दाना डाल दिया जाए। सारे दिन से भूखी भेड़ें दाने की ओर आगे बढ़ती हैं। भेड़ें बहुत निसंकोच भाव से इस तरह दौड़ी कि उन्हें रोकना कठिन हो गया। भेड़ें सब कुछ अस्त व्यस्त करती हुई, सबको रौंदती हुई, मेंगनों का छिड़काव करती हुई दौड़ पड़ी। हज्जन माँ एक पलंग पर दुपट्टे से मुँह ढाके सो रही थी। उन पर से भी भेड़ें दौड़ी, जो दुपट्टे से उलझी हुई मारो मारो चीखने लगी। कुछ ही देर में भेड़ें सूप को भूलकर तरकारी वाली की टोकरी पर टूट पड़ी। थोड़ी ही देर में भेड़ों ने तरकारी छिलके समेत अपने पेट की कढ़ाई में डाल दी। सब कार्यों में असफलता मिलने के बाद अब बच्चे भैंस का दूध निकालने में जुट गए। धुली बेधुली बाल्टी लेकर आठ हाथ चार थनों पर पिल गए। भैंस बाल्टी को लात मारकर दूर जाकर खड़ी हो गई। अब बस बच्चों ने तय किया कि भैंस को आगे पीछे से कसकर बाँध दिया जाए। झूले की रस्सी निकालकर भैंस को बांधा गया, भैंस के पैरों को बांधा गया।
पिछले दो पैर चाचा जी की चारपाई से बाँध दिए गए। अगले दो पैरों को बांधने की कोशिश की जा रही थी कि भैंस चौकन्नी हो गई और छूट कर भाग निकली। चाचा जी की चारपाई जब पानी के ड्रम से टकराई तो उन्हें लगा जैसे भूचाल आ गया हो। जब उन्हें वास्तविकता का पता चला तो बच्चों को छोड़ने वाले को उन्होंने बहुत भला बुरा कहा। सहसा याद आया, बछड़ा तो खोला ही नहीं गया है। अब बछड़ा भी खोल दिया गया। बछड़े की ममता में व्याकुल भैंस रुक गई। बछड़ा उसी समय दूध पीने में जुड़ गया। दूहने वाले गिलास कटोरे लेकर लपक गए, क्योंकि बाल्टी तो छपाक से गोबर में जा गिरी थी। कुछ दूध ज़मीन पर और कुछ दूध कपड़ों पर गिरा। दो चार धारें गिलास कटोरे पर भी पड़ गईं। बाकी सब कुछ दूध बछड़ा पी गया। पूरे घर में कोलाहल मच गया। चारों ओर टूट फूट इधर उधर बिखरा सामान देखने को मिल रहा था। अब अम्मा ने साफ़ साफ़ कह दिया, या तो बच्चा राज कायम कर लो या मुझे रख लो, नहीं तो मैं चली अपने मायके। अब मैं सबको एक पंक्ति में खड़ा करके पूरी बच्चा बटालियन का कोर्ट मार्शल कर दूँगी। अगर किसी बच्चे ने घर की किसी भी चीज़ को हाथ लगाया तो रात का खाना बंद हो जाएगा। इसके बाद बच्चों ने भी निश्चय कर लिया कि अब वे कोई काम नहीं करेंगे। इस तरह से बच्चों, ये आपके सामने प्रस्तुत था कामचोर कहानी का सारांश। आशा है इसके माध्यम से आपको पाठ को समझने में आसानी होगी। धन्यवाद।